हाई राम राम मेरे प्यारे किशान साथियों स्वागत है आप सब का हमारे यूटिभ चैनल पर मैं आपका दोस्त कुल्दीव कस्यप और ये चैनल आप सब देख रहे हैं दह फार्मिंग हाग आपका चैनल आप देख सकते हैं इधर हमने लोकी लगाई थी इधर भी लोकी यह यहां पर भिंडी है पहले भी हम काफी वीडियो आपको दिखा चुके हैं इस तरीके से और यह देख लीजिए इसमें इस तरीके की प्रॉब्लम है लोकी में जो पौधा है बहुत ज्यादा सूख रहा है और लोकी यह निकली हुई है हमारी कुछी थोड़े पौधे बचे यह थोड़ी तो रही है इधर आप देख सकते हैं सारी लोकी सूख चुकी है लोकी सूखने का में कारण है इसमें नीमा टोड़ लगता है सबसे जदा यह सब देख लीजिए लोकी हमारी सूख चुकी है यह देख लीजिए सारी बेल सूख गई है इसमें यह सब लोकी तयार हुई तयार होने के बाद उसमें फल फूल बतिया अच्छी तरीके से आई और सूख चुकी है इसमें ना ही कोई हार्वेस्टिंग हुई है ना कुछ सारा पैसा इसमें चला गया है और यह इतना मचान अचान बनाए थे जाली तार यह सब लगाए थे सब बरबाद हो ग लगते हैं सब सूख चुकी है और सूखने का कारण यह होता है कि लोकी पर लोकी नहीं बोनी चाहिए अगर एक बार उस पर आप लोकी लगाया है तो दुबारा लोकी नहीं लगानी चाहिए लेकिन जहां पर हम लोकी बोए हैं तो यह लोकी हमारी कम से कम दस पारा साल पहल खेज से 5 रूपिया लोग की वो भी बिकने रही है एक तो जो कहते हैं सब्जी बहुत मेहंगी होगई मेहंगी हो गई अब कोई नहीं कहेगा कि सब्जी बहुत सस्ति है सब्जी कुछ आज कल पानी का पैसा नहीं निकल ला है कि जो किशान होंगे विडियो को जान सकते हैं ज़्यादा ज़्यादा शेयर करें अगर हमारी वीडियो अच्छी लगती हूँ मैं आपका दोस्त कुल्दीप कस्यप नई नई वीडियो देखने के लिए खेती बाड़ी से